हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं CTET 2019 के बारे में बात करेंगे और आपको पास होने के लिए कितने नंबर लाने पड़ेंगे पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके सामने घंटी के बटन को जरूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट खबरों की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो पहले यहाँ पे आपकी रिजल्ट डेट के बारे में बता देते हैं, आपका रिजल्ट कब आने वाला है। पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा। CTET 2019 रिजल्ट, सीटेट परीक्षा का रिजल्ट इस दिन हो सकता है जारी, जानिए डिटेल। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, सीटेट परीक्षा का रिजल्ट अगस्त में जारी कर दिया जाएगा। ऑफिशियल शेड्यूल के मुताबिक रिजल्ट परीक्षा के बाद छः सप्ताह के अंदर जारी कर दिया जाएगा। तो जैसा कि आपको पता है, सीटेट की एक गाइडलाइन है जिसमें लिखा गया है कि जो आपकी परीक्षा है उसके छः सप्ताह के बाद आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इस हिसाब से जो आपका रिजल्ट है वो 18 अगस्त को आने की संभावना है। CTET result official website CTET dot N I C dot in पर जारी किया जाएगा। उम्मीदवार इस वेबसाइट से अपना रिजल्ट चेक कर सकेंगे। उम्मीदवारों को रिजल्ट चेक करने के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्म तिथि सबमिट करनी होगी। बता दें कि सीटेट परीक्षा की आंसर की 24 जुलाई को जारी कर दी गई थी। उम्मीदवारों को 26 जुलाई तक आपत्ति दर्ज करने का समय मिला था। इस साल सीटेट परीक्षा में 14 लाख उम्मीदवारों ने भाग लिया था। सीटेट परीक्षा 7 जुलाई को देश भर के 104 शहरों में आयोजित हुई थी। एक से पांचवीं कक्षा के लिए होने वाला पेपर सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे के बीच में हुआ था और उसके बाद में छः से आठवीं तक के लिए होने वाला पेपर आपका दो बजे से लेकर साढ़े चार बजे के बीच में आयोजित हुआ था। आप किस प्रकार से रिजल्ट देख पाएंगे? रिजल्ट आने के बाद उम्मीदवार को सीटेट का रिजल्ट चेक करने के लिए आपको पहले C TET dot N I C dot in Google में भर के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाना है। उसके बाद में सीटेट रिजल्ट के लिंक पर आपको क्लिक करना है। मांग आपसे जानकारियां मांगी जाएगी, आपके रजिस्ट्रेशन नंबर या डेट ऑफ बर्थ या फिर रोल नंबर, तो आपको वो भर देने हैं और उसके बाद में सबमिट कर देना है। उसके बाद आपका जो रिजल्ट है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा और आप भविष्य के लिए अपने रिजल्ट का प्रिंट आउट ले सकते हो। और आपकी मार्कशीट बता देता हूँ आपको किस प्रकार से आएगी। मार्कशीट आपकी डीजी लॉकर के अंदर आएगी। आपको डीजी लॉकर अकाउंट बनाना पड़ेगा और पहले तो आपको प्ले स्टोर में जाकर डीजी लॉकर का ऐप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद में आपको वहाँ पे मार्कशीट मिलेगी ऑनलाइन। और पास मार्किंग की बात करते हैं, पास मार्क के लिए आपको कितने नंबरों की ज़रूरत पड़ेगी इस बार। इस बार जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे जनरल कैटेगरी की बात कर लेते हैं। जनरल वालों को 90 नंबर चाहिए, यानी 60 प्रतिशत। 150 में से इनको 90 नंबर की ज़रूरत है, 60 प्रतिशत इनके नंबर होने चाहिए तभी ये क्वालिफाई कर पाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, जो जनरल कैटेगरी में 10 प्रतिशत आरक्षण दिया गया है उसके बारे में आपको बता देते हैं।
इनके लिए बता देना चाहूँगा, अभी मामला कोर्ट के अंदर है और उम्मीद तो यही की जा रही है कि 82 वालों को पास माना जाए जिनके पास ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र है, लेकिन मामला अभी कोर्ट के अंदर है, जल्दी इस पर फैसला आने वाला है। उसके बाद में बात करते हैं एसटी और एससी के बारे में। तो एसटी एससी को टोटली 82 नंबर चाहिए इनको, 150 में से यानी 55 प्रतिशत अगर इनके नंबर हैं तो ये पास हैं। इसके अलावा बात करें ओबीसी की, तो ओबीसी को भी यहाँ पे नंबर चाहिए कितने, 55 प्रतिशत, यानी 82 नंबर इनके होने चाहिए। आपको बता देना चाहूँगा जो CTET की आपकी मान्यता है वो सात साल के लिए, सात साल तक आपका वैलिड रहेगा। आपको सात साल तक अगर आप पास हो जाते हो तो एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।